जापान के लोग कथाओं के अनुसार कुछ से के ओनर एक ऐसी महिला की आत्मा है जिसका मूह दोनों कानों तक कटा हुआ है और वो अपना मूह किसी मास्क या कपड़े से छुपा कर रखती है साथ ही अपने साथ चाकू या कैची जैसी धारदार चीज भी रखती है माना जाता है उसकी आत्मा सरको पर घूंती है और किसी अकेले इंसान के सामने जाकर पूछती है कि क्या वो सुंदर है अगर इंसान नहीं कहेगा तो वो उस इंसान की हत्या कर देती है और इंसान हा कहता है तो वो अपना मास्क निकाल कर अपना कटा हुआ चेहरा दिखाती है और उस इंसान से फिर वही सवाल करती है इस बार अगर इंसान नहीं कहता है तो वो आत्मा उसकी हत्या कर देती है